करोना से होट स्पोर्ट बने इंदोर में लगातार मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है सौंबार देर रात आई यूपोर्ट में 18 नए पोजिटिव मामले मिलने के साथ ही यह आकड़ा 900 के पार पहुँच गया है शहर में अब तक 915 करोना संक्रमित सामने आ चुके हैं बावन की मोथ हो चुकी है लगारतार संक्रमन फैलने के बावजूत लोग कानून का पालन नहीं कर रही है सुबह कई समवेदन शील शेतरों में बेवजह घूमने वालों को पूलिस ने डंडे से समझाया चेकिंग के दो रांग जरूरी दस्तावेज या उचित कारण नहीं होने पर पूलिस ने लाठी से पिटते हुए उन्हें घरों की ओर लोटा दिया इसी भी सराफा टी आई का एक वीडियो सामने आया है इसमें बेवजह घूमने वालों को सबक सिखा रही है पंडरी ना थाने के टी आई भी ज्वाहर मार्क पर कुछ ऐसा ही करते नजर आए सराफा टी आई अमरिता सोलंग की वीडियो में कहती सुनाई दे रही है कि सुनो तुम किसी से भी मेरी शिकायत कर देना बता दे की व्यवस्थाओं को देखने और समझने के लिए केंद्रिय दल इंदोर पहुंचा दलने अफसरों के साथ पहली बैटिक में ही सपस्ची है कह दिया कि लोग डाउन का सक्टी से पालन करवाना है उसके बगया संक्रमन को रोका नहीं जा सकता आपको बता दे चले कि मंगलवार सुभे पूलिस टीम ने रावजी बाजार, चंदन नगर, जूनी, इंदोर, खजराना, रानिपूरा, ताटपटी, बाखल, सहित, पस्चिम इलाके में सक्ती की है इनी शेत्रों में सबसे ज़्यादा करोना संक्रमित सामने आए हैं, संक्रमित शेत्र होने के बाद भी लोग मान नहीं रहे कर्फियों का पालन कराने के लिए पूलिस ने सदर बाजार इलाके में धाई किलोमेटर पैदल मार्चन काला इस दोरान कालोनियों में जुंड बना कर खड़े यूगकों को पकड़ कर उन्हें मुर्गा बनाया और फिर उन्हें चलने को कहा एसपी मनीश खत्री ने बताया कि फ्लैग मार्च इमली बाजार से जिनसी बड़ा गनपती गोपाल निवास चुराहा कड़ा बिन जीसी जांट मैदान मलाहर पलट छीपा बाखल मलाहर गंच्थाना जूना रिसाल और मुना मेडिकल तक निकाला गया इस दोरान कई ऐसी गाड़ियों को भी चप्त कर लिया गया कि वाज बागार प्रफाद कर दोरा कि अदर प्रफाद कर दोरा निकालन में प्रफार प्रफार जूना जब फोलिसमाला मुरता तो केसी लगती हैं तो यद दोक्टर मुरता तो तो उखे खुपोगर ने अगल की। आपको कियो थे लिडि़े स्वी एंग में पलाइकन को लिक करे हमारी छैनल को लाइप शेर और शॉच्क्राइब करें खन्यवाद